अगर आपकी बॉडी में calcium की कमी है जिसकी वजह से आपकी हड्डियों में दर्द रहता है, आपके जॉइंट्स के अंदर से कटकट की आवाजें आती है, या फिर ऐसे लोग जो जोड़ों के दर्द से परेशान है, जिनको कमर का दर्द है, घुटनों का दर्द है और ये दर्द आपको चलने में, फिरने में, उठने बैठने में दिक्कत देता है, इन दर्द को खत्म करने के लिए अगर पेन किलर खा रहे हो तो आज से पेन किलर को खाना बंद कर दे। ये जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है इस औषधि को बोलते हैं बबूल फली और काफी जगह पे इसको किकर फली के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर भरपूर मात्रा में पाया जाता है calcium, जबकि joints में से आ रही कटकट की आवाज, हड्डियों का दर्द उसको खत्म करने में हेल्प करती है। एवं बबूल फली के अंदर ऐसे कुछ एंजाइम्स पाए जाते हैं जो आपके जॉइंट्स पेन को खत्म करने में हेल्प करते हैं। स्पेशली जो लोग परेशान है घुटनों के दर्द से, तो घुटनों के दर्द की ये बहुत ही अच्छी एंड बहुत ही सस्ती दवा है। सबसे पहले आपको बबूल की फली को लेके आना है। एक बात का ध्यान रखें कि आपको वो फली को सिलेक्ट करना है जिसके अंदर सीड बने हो, क्योंकि सीड के अंदर ही calcium पाया जाता है। अगर आप फ्रेश बबूल की फली को लेके आते हो तो उसको छांव में अच्छी तरह से सुखा ले, या फिर आप सूखी बबूल की फली को लेके आ जाओ। सूखी बबूल की फली या फिर जब बबूल की फली पूरी तरह से सूख जाए तो उसको इमाम दस्त में डाल के अच्छी तरह से कूट पीस ले, उसका पाउडर बना ले। इसका पाउडर बनाने के लिए आपको बिल्कुल भी मिक्सी का यूज नहीं करना है। मिक्सी के अंदर ये फली गर्म होगी और उसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू होगी वो डाउन हो जाएगी, जिसकी वजह से आपको इतने अच्छे फायदे नहीं मिलेंगे। तो आपको इसको पाउडर बनाने के लिए इमाम दस्ते के अंदर डाल के कूट पीस लेना है। बबूल की फली को पाउडर बनाने के बाद उसको अच्छी तरह से छान ले और जो पाउडर बनेगा उसको ग्लास की बोतल के अंदर स्टोर कर ले। इसको प्लास्टिक की बोतल के अंदर बिल्कुल भी स्टोर ना करें। अब बात करते हैं कि डोजेस की। आपको इस फली के पाउडर को लेना होता है दिन में दो बार, मीन्स ब्रेकफास्ट से आधे घंटे के बाद और डिनर के आधे घंटे के बाद। एक गिलास जितना आपको लेना है पानी और दो से तीन ग्राम जितना आपको लेना है बबूल की फली का पाउडर। मीन्स पूरे दिन के अंदर आपको चार से छह ग्राम जितने बबूल की फली का पाउडर का यूज करना है। और एक कुछ ही दिन इस औषधि का प्रयोग करने से आप नोटिस करोगे आपके joints के अंदर से जो कटकट की आवाजें आती थी वो पूरी तरह से बंद हो जाएगी। ऐसे लोग जिनकी बॉडी के अंदर calcium की कमी थी और ये पंद्रह दिन के अंदर ही उनकी जो बॉडी के अंदर calcium की कमी थी वो पूरी होना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा जोड़ों का दर्द, कमर में दर्द, घुटनों में दर्द, हाथ पैर में दर्द, अगर इससे भी आपको शिकायत थी तो उसमें भी आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। बबूल की फली एक ऐसी औषधि है जो सभी तरह के जॉइंट्स पेन को खत्म करने की ताकत रखती है। तो आपकी फैमिली के अंदर या फिर आपके फ्रेंड में किसी को भी जॉइंट्स पेन की प्रॉब्लम है तो इनको जरूर सजेस्ट करें कि बबूल की फली के पाउडर का प्रयोग करें। अगर आपको मेरी वीडियो यूजफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरी वीडियो को शेयर करें और आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।